नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से around the world with me के फोर्टीन्थ एपिसोड में। आज हम चलेंगे सांची के भगवान बुद्ध के स्तूपों को दर्शन करने। यह कॉम्प्लेक्स भारत के Madhya Pradesh के रायसेन जिले में ये लोकेटेड है और ये Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल से लगभग 46 किलोमीटर की दूरी पर है। प्लेन से आना चाहें तो नियरेस्ट एयरपोर्ट भोपाल है और इस इम्पोर्टेंट मॉन्यूमेंट का सबसे नज़दीक का रेलवे स्टेशन सांची है। ये Buddhist monument world heritage site है। सांची का ये स्तूप सम्राट अशोक के द्वारा बनवाया गया था और उस वक्त यह बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार का बहुत ही महत्वपूर्ण केंद्र था। पहाड़ों पर स्थित यह मॉन्यूमेंट मॉन्यूमेंट कॉम्प्लेक्स लगभग तीन बड़े स्तूपों और मंदिरों का एक कॉम्प्लेक्स है। ये थर्ड सेंचुरी बीसी में बनवाया गया था और इसके बाद भी यहाँ स्तूपों का निर्माण हुआ। एक मुख्य स्तूप के अलावा दो छोटे-छोटे स्तूप भी हैं। बौद्ध धर्म के समय में या उसके प्रचार प्रसार के कारण उस समय में जो मंदिर स्थापित हुए थे वो भी इस परिसर में हैं। इसके मुख्य स्तूप को स्तूप संख्या एक भी कहा जाता है। मुख्य द्वार पर देखें तो तोरण द्वार है जो चौकोर है और इस द्वार पर चार शेर और धर्म चक्र का प्रतीक बना हुआ है, जो उस वक्त बौद्ध धर्म का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रतीक समझा जाता था। जो ओरिजिनल स्तूप या वास्तविक स्तूप का जिसका निर्माण सम्राट ने करवाया था वो इस वर्तमान स्तूप का लगभग आधा था डायमीटर में और इस रूप में इस स्तूप का विस्तारीकरण बाद में शुंग वंश के राजाओं ने कराया था। ऐसा कहा जाता है कि सम्राट अशोक यहाँ जब अपने ससुराल आया करते थे तो यहाँ रुका करते थे। उन्होंने विदिशा की एक बैंकर थे उस समय के, उनकी बेटी से विवाह भी किया था। इस मुख्य स्तूप का अगर डायमीटर देखें तो लगभग 120 फीट है और हाइट भी बहुत अधिक है। और पास के, पास ही में एक और स्तूप का कॉम्प्लेक्स है, सतधारा। समय मिले तो वहाँ भी जाइए। उसमें बहुत सारे छोटे बड़े स्तूप, लगभग 40 से ज़्यादा स्तूप उस सतधारा में भी स्थित हैं। समय मिले तो इस सतधारा का भी दर्शन ज़रूर कीजिए। वहाँ के स्तूपों में और यहाँ के स्तूपों में एक बहुत ही ज़्यादा समानता दिखेगी। अब बात करते हैं स्तूप संख्या दो की। ये भी लगभग उसी टाइम फ्रेम का है। इस स्तूप के स्ट्रक्चर को देखें तो ग्रीस के हेलियोडोरस पिलर के साथ बहुत ही ज़्यादा मैच करता है। और देखें तो इस पिलर के साथ इसका कंस्ट्रक्शन एज जैसे फ़र्स्ट बीसी के आसपास इंस्क्रिप्शन और डिज़ाइन भी बिल्कुल एक सा है। ये मौर्य वंश के शासकों का ग्रीस के साथ संपर्क को एक उसका एविडेंट एविडेंस है और वो उसके दर्शाता है कि ग्रीक के साथ, ग्रीस के साथ भी मौर्य वंश के शासकों का एक अच्छा लिंक था। आइए अब यहाँ के कैंपस के अंदर के टेम्पल्स को देखते हैं। ये गुप्त वंश के पिलर और उसके अंदर जो भी इंस्क्रिप्शंस हैं और ये सारी चीज़ें यहाँ के टेंपल में भी अवेलेबल है, टेंपल में भी ये दिखता है। और ये जो इंस्क्रिप्शंस हैं वो बुद्ध भिक्षु और भिक्षुणियों के आचार व्यवहार के लिए जो गाइडलाइंस थी कि क्या किया जाना है, बहुत ज़्यादा वो उसको दर्शाता है। टेम्पल्स जो है उसके रिमेन्स अब यहाँ पर अवेलेबल हैं और अगर सारे स्तूपों को एक साथ देखना है तो एक बार ज़रा गाइड की नज़र में भी इनको समझ लेते हैं।
द्वार हैं। ये गेट कब बने थे बेटा? फ़र्स्ट सेंचुरी बीसी में। ये गेट बनाने वाले जो सातवाहन पीरियड में जो आंध्रा के राजा थे किंग, जिनका नाम था गौतमी पुत्र सातकर्णी राजा। ये आंध्रा के राजा ने बनाए थे साउथ ईस्ट स्टाइल। देख रहे सर ये चार गेट। हाँ बेटा, सातकर्णी राजा ने बनवाए थे।
तो मतलब बहुत सारे लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन किया है इस मॉन्यूमेंट में।
हाँ एक्चुअल में मैम बेसिकली देखा जाए तो सांची में रेगुलर है ना तीन सौ साल काम चला कंटिन्यू थर्ड सेंचुरी बीसी तक, मतलब थर्ड बीसी में अशोक आए।
अच्छा।
और मेन एक्चुअल में क्या था कि इसको बनाने का रीजन था कि अशोक की वाइफ यहाँ की थी विदिशा की।
थ्री हंड्रेड इयर्स अच्छा।
अशोक की बेटा तीन रानियां थी मैम, तीन रानियां, एक का नाम रानी, रानी, महारानी, पटरानी।
कंटिन्यूटी अच्छा। विदिशा थे।
क्योंकि Madhya Pradesh तो बाद में बना, पहले क्या था मध्य भारत, और हमारा India है ना सोलह स्टेट बता, सोलह महाजनपद।
हम्म हम्म हाँ
वो सोलह महाजनपद में जो अशोक के फादर बिंदुसार ने भेजा था, अशोक था उज्जैन का गवर्नर।
हम्म।
उज्जैन का पहले क्या नाम था? अवंतिका और पद्मा।
अब इसके कुछ इंस्क्रिप्शंस की बात करते हैं। ब्राह्मी लिपि में जो इंस्क्रिप्शन अशोक के पिलर्स पर हैं वो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एविडेंट हैं।
इसके बाद अगर देखें तो कुछ इंस्क्रिप्शंस शंख लिपि में भी हैं, जो गुप्त काल से जिनका लिंक है, तो गुप्त काल के शंख के भी इंस्क्रिप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। और ये सारे बुद्ध धर्म के जो जो प्रिंसिपल्स हैं उनको ये सारी चीज़ें दिखाती हैं। अब स्तूप के ऊपर देखें तो वहाँ एक छत्र है जो उस समय के उस समय के अनुसार छत्र प्रधान लोगों को दी जाती थी, जो बहुत ज़्यादा मुख्य होते थे, प्रधान होते थे। तो इस स्तूप के ऊपर जो छत्र है वो उसकी प्रधानता को, प्रधानता का प्रतीक है। ऊपर जाना चाहें तो उसके लिए गैलरीज बनी हुई हैं और गैलरी में जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो ऊपर क्षतिग्रस्त मूर्ति है भगवान बुद्ध की। तो भगवान बुद्ध की मूर्ति को एक बार प्रणाम करें और इस प्रणाम करने के बाद यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए ये एक ऐसी जगह है जो पूरी गौतम बुद्ध के विचारों से, उनकी शिक्षाओं से प्रेरित है। तो इस जगह पर एक तस्वीर लेना, ग्रुप फोटोग्राफ्स लेना और फैमिली फ़ोटो लेना बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। ये चीज़ें मेमोरी में रह जाती हैं और हमेशा के लिए रहती हैं। तो यहाँ पर फैमिली फ़ोटो लेना ना भूलिएगा। इस स्तूप के प्रवेश द्वार पर स्क्वायर पिलर्स हैं, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, जिसमें चार लायंस हैं, एलिफेंट हैं और बहुत ही सुंदर तरीके से बनाए हुए अलग-अलग तरह के स्टैचूज़ हैं जो उस समय के आर्किटेक्चर को रिप्रेजेंट करती हैं और कहीं ना कहीं बुद्ध धर्म से जुड़े हुए संदेश भी देती हैं ताकि आने वाले युगों तक ये बुद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हो सके। जैसे ही और ऊपर जाते हैं, यहाँ पर गैलरी में भगवान बुद्ध के ज्ञान के प्राप्ति के स्टोन इंस्क्रिप्शंस और अलग-अलग जातक कथाओं, उसके प्रतीक चिन्ह और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के जो भी माध्यम, जो इंस्क्रिप्शन थे, वो सारे के सारे दिखने लगते हैं। वापसी में यह तो निश्चित है कि इस जगह में, इस जगह के साथ वाली मेमोरीज हमेशा साथ रह जाएंगी और साथ में ये भी रह जाएगा कि सम्राट अशोक ने शांति के लिए और शांति का माध्यम उन्होंने जो बुद्ध धर्म अपनाया था उसके प्रचार प्रसार के लिए कितना ज़्यादा काम किया था। इसकी ये गाथाएं तो हमेशा साथ साथ रहेंगी।
और अब आइए चलते चलते कुछ टिप्स दे देते हैं। सांची एक बहुत छोटा सा रेलवे स्टेशन है, तो यहाँ बहुत सारी ट्रेनें नहीं रुकती हैं। तो अगर विदिशा इससे कंपैरेटिवली बड़ा रेलवे स्टेशन है, तो अगर विदिशा रुकना हो तो विदिशा रुका जा सकता है, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि रहने के लिए भोपाल ही सेलेक्ट करें। भोपाल से टैक्सी करके सांची जाया जा सकता है और समय मिले तो सातधारा केव्स भी ज़रूर चले जाएं। वहाँ के केव्स भी बौद्ध धर्म के से रिलेटेड हैं, उनका प्रचार प्रसार के लिए बनाई गई थी। तो ये केव्स और वहाँ के स्तूप, आप स्तूप जितने हैं आपको बहुत ही असीम शांति का अनुभव देंगी। Stay blessed. अगली बार मिलते हैं किसी और एपिसोड में किसी और डेस्टिनेशन पर। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।